हेलो स्टुदेंट्स, वेलकम बैक तो यह आट क्लास, लुक स्टुदेंट्स, इन टूदेज यह लेक्चर, आई विल तैल यू, हाओ यूवल, जूवल, डो पेच नमबर 37 ऑफ यह बूक, ठीके बटा, लुक केरफुली, बेटा, यह स्प्रेय पैंटिंग है, ठीके बटा, आज के यह लेक्चर में मैं आपको स्प्रेय पैंटिंग सिखाने जा रही है, तो द्यहान से सिखोगे कि स्प्रेय पैंटिंग होत करते हैं ठीक है बच्चे देखो सबसे पहले आपने क्या करना है आपने इस तरह से एक स्क्वेर पेच ले लेना है और उसको किसी भी डिजाइन में काट लेना है देखो मैम ने इस डिजाइन में काटा है ठीक है अब मैम क्या करेगी मैम स्क्वेर पेच को ये देखो ये जो स कर दिया इतनी चीज समझ आ गई अब उसके बाद क्या करना है आपको एक प्लेट लेनी है ऐसे उसके बीच में ये देखो ये है कैमलीन के वाटर कलर है ये ठीक है इसमें से कोई भी एक कलर आपने ऐसे प्लेट में ले लेना है ठीक है थोड़ा सा पानी डाल लेना है देखो ऐसे ठीक है अब आपके घर में ऐसे वेस्ट ब्रश होगा तूथ ब्रश ठीक है वो ले लेना है आपने अब क्या करना है उसके बाद इस तूथ ब्रश को आपने ये देखो कलर में ऐसे देखो ऐसे डिप करना है ये अच्छे से ये देखो ऐसे कलर को लगा लेना है ठीक है यह ऐसे अब क्या करना है आपने यह देखो ब्रश के ऊपर थम को यह देखो ऐसे रखना है ठीक है अब इसको ऐसे उल्टा कर लेना है अब यह थम से यह देखो ऐसे कलर को उतारना है यह यह क्या हो रहे है यह स्प्रेय पेंटिंग क्या हो रहा है यह यह स्प्रेय यह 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 अब आप इसके उपर दूसरा कलर कोई स्प्रेड करना चाहते हो येलो कलर ब्ल्यू कलर ग्रीन कलर कोई भी तो आप उसको भी ऐसे प्लेट में ले सकते हो मैं आपने ब्ल्यू कलर ले लिया ठीक है अब ब्रश को ऐसे ब्ल्यू कलर में डिप कर लेना है अब उसको भी ऐसे यह देखा अब इसके बाद क्या करना है आपने यह जो पेपर पेस्ट किया था ना इसको ऐसे उतार लेना है बड़े अराम से बुक को नहीं फाड़ना कहीं आप इतनी तेज खीचो कि बुक फट जाए यह देखो यह इस तरह आपका यह डिजाइन आ जाएगा यह देखो यह हमारी क्या हो गई स्प्रे पेंटिंग ठीक है पिटे समझ आ गया तो अब आपने भी अपनी बुक का पेच नंबर 37 स्प्र पेंटिंग स्प्रे पेंटिंग उसको ऐसे करता है ठीक है कर लोगे तो अब आपने क्या करने हैं अपनी बुक के पेच नंबर 37 तक कंप्लीट कर लेने हैं विद कलर्स ओके बटा बाए थैंक्यू एव नाइस टे